नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
तो मैं आज आपके लिए लाया हूँ एक मज़ेदार टिप्स। निन्यानवे परसेंट लोग ये नहीं जानते कि अखरोट को कब, क्यों, कैसे खाएं, इसकी विधि क्या है। आज मैं आपको ये सब कुछ बताऊंगा। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि आपको आने वाली नई नई वीडियोस के लिंक जल्दी जल्दी मिलते रहें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियो को शेयर करें, इससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें आपको अखरोट के गुण बताए गए हैं, लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में अखरोट के फ़ायदे बताऊंगा और खाने की विधि बताऊंगा। तो आज जान लेते हैं इस वीडियो में क्या खास है। अगर आप ताकत बढ़ाना चाहते हैं अपनी और दिमाग को तेज बनाना चाहते हैं और जोड़ों को दर्द को ठीक करना चाहते हैं तो आप अखरोट का सेवन करें। यह आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे पहुंचा सकता है। अगर आप अखरोट खा रहे हैं उसके बाद भी आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है, आपको कहीं ना कहीं अखरोट खाने के तरीके में प्रॉब्लम हो रही है। अगर आप हेल्थ टिप्स में जो मैं आपको ये नुस्खे बता रहा हूँ, आप इसका इस्तेमाल करेंगे, आपको इससे शरीर से फुर्ती और ताकत भी मिलेगी और दर्द का नाश होकर आपका शरीर चमकदार दिखेगा। आइए इससे पहले जान लेते हैं कि अखरोट के फ़ायदे क्या-क्या हैं। नंबर एक, अखरोट खाने से हमें वजन घटाने में सहायता मिलती है। अगर आप भी वजन घटाना चाहते हैं तो अखरोट का सेवन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दूसरा, अखरोट खाने से हम अपने आप को रिलैक्स महसूस कराते हैं और नींद भी गजब की आती है। अखरोट खाने से हमारा दिल एक्टिव रहता है। इससे भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो दिल को एक्टिव बनाए रखते हैं। नंबर चार, अखरोट खाने से हम मधुमेह के खतरे से बचाव कर सकते हैं, तो फिर खाना ज़रूरी है ना। नंबर पाँच, अखरोट खाने से हमारा दिमाग तेज हो जाता है, इसलिए लोग अखरोट को ब्रेन फूड भी कहते हैं क्योंकि अखरोट में विटामिन ई होता है। नंबर छः, अखरोट का सेवन करने से हम पेट के कैंसर से भी बच सकते हैं। अगर आप आज से ही अखरोट का सेवन शुरू करते हैं तो हो सकता है आप कैंसर से बच सकें। नंबर सात, अखरोट खाने से हमारी लाइफ बढ़ती है और हमारे जीवन में ऊर्जा रहती है। नंबर आठ, गर्भवती महिलाओं के लिए अखरोट खाना बहुत फ़ायदेमंद है क्योंकि इससे बच्चे को एलर्जी नहीं होती है और पोषक तत्व भी मिल जाते हैं। नंबर नौ, अखरोट खाने से चिंता यानी तनाव भी कम हो जाता है और शरीर का ब्लड प्रेशर भी नियंत्रित रहता है। नंबर दस, अखरोट खाने से महिलाओं के स्तन सुडौल और स्वस्थ रहते हैं। नंबर ग्यारह, नियमित रूप से अखरोट खाने से हमारी हड्डियां मजबूत और स्वस्थ रहती हैं। नंबर बारह, अखरोट के नियमित सेवन से स्पर्म काउंट बढ़ता है, इसलिए इसका खाना जरूरी है। नंबर तेरह, नियमित रूप से अखरोट खाने से बाल और स्किन दोनों ही हेल्दी रहते हैं। भाइयों, ये सब तो थे फायदे अखरोट को खाने के, अब हम जान लेते हैं इसकी विधि, इसको कैसे खाना है। आप 15 ग्राम अखरोट लेकर एक गिलास दूध में डालकर उबालना शुरू करिए। उबालने के बाद पिसी हुई मिश्री मिला लीजिए। ध्यान रहे कि चीनी जो आजकल बाजार में आती है वो नहीं डालनी है, मिश्री को पीस लीजिए वो डालनी है। अभी इससे दो चार केसर की पत्तियां डाल लीजिए। इसको अच्छे से उबालने दीजिए। अभी इस मिश्रण को सुहाता और सुहाता गर्म गर्म पिए, ये शक्तिवर्धक है। दूसरा नुस्खा भी जान लीजिए। आठ अखरोट की गिरियां, चार बादाम की गिरियां, दस मुनक्का बीज निकालकर ये तीनों एक साथ खाकर ऊपर से गर्म गर्म दूध मिश्री मिला हुआ पीजिए। ये जवानों और बूढ़ों के लिए अत्यंत शक्ति भार देगा। तो भाइयों, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, इससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। तो अब मैं चलता हूँ, ओके बाय बाय।